नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में लेकर आए हैं हम सिंधु सभ्यता यानी कि हड़प्पा सभ्यता से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण सवाल। ये काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है दोस्तों, प्रत्येक एग्जामिनेशन में इससे दो से तीन सवाल जरूर पूछे जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल कौन सा है? तो सही जवाब है दोस्तों 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व। दोस्तों ये काल कार्बन डेटिंग के आधार पर निर्धारित किया गया है। कार्बन डेटिंग जो कार्बन 12 और कार्बन 14 के आधार पर किसी भी मृत चीज की उम्र निर्धारित करता है। अगला सवाल है दोस्तों, सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? समकालीन का अर्थ होता है उस सभ्यता के बिल्कुल समान अर्थों में चलने वाली, यानी कि उसी समय चलने वाली या उसके आसपास चलने वाली सभ्यता। तो सही जवाब है दोस्तों ग्रीक की सभ्यता, क्योंकि मिस्र की सभ्यता 3150 ईसा पूर्व चल रही थी, मेसोपोटामिया की सभ्यता 3200 ईसा पूर्व से शुरू हुई थी और चीन की सभ्यता दो हज़ार आठ सौ बावन ईसा पूर्व से शुरू हुई थी, जबकि ग्रीक की सभ्यता 1500 ईसा पूर्व से शुरू हुई थी दोस्तों। और हम लोगों ने पहले सवाल में ये देखा ही है कि सिंधु घाटी की सभ्यता का सर्वमान्य काल 2500 से 1750 ईसा पूर्व था। इसका अर्थ यह है कि ग्रीक की सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता के कई वर्षों बाद यानी कि करीब 250 वर्षों बाद शुरू हुई दोस्तों, तो इसके समकालीन ग्रीक की सभ्यता नहीं थी। अगला सवाल है, सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी यानी कि फैली हुई थी? तो सही जवाब है दोस्तों डी, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान। बलूचिस्तान का भाग पाकिस्तान में है दोस्तों। तो ये सभ्यता काफ़ी बड़े क्षेत्र में फैली हुई थी। अगला सवाल है, सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ से मिले हैं? तो सही जवाब है दोस्तों ए, सुरकोटदा। दोस्तों सुरकोटदा या सुरकोटडा गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। इस स्थल से हड़प्पा सभ्यता के विस्तार के प्रमाण मिले हैं। दोस्तों सुरकोटदा की खोज 1964 में जगपति जोशी ने की थी। दोस्तों सुरकोटदा से जो हमें अवशेष मिले हैं वो सिंधु सभ्यता के पतन के बारे में भी हमें बताते हैं। अगला सवाल है, सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? तो सही जवाब है दोस्तों ए, राजस्थान में। कालीबंगन राजस्थान में स्थित है। अगला सवाल है, निम्न में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुहरों यानी कि मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? तो सही जवाब है दोस्तों ए, सेलखड़ी। अगला सवाल है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता थी? तो सही जवाब है ए, कांस्य युग। जी हाँ दोस्तों, हड़प्पा सभ्यता कांस्य युगीन सभ्यता थी।
अगला सवाल है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो सही जवाब है दोस्तों ए, व्यापार। अगला सवाल है, हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे, अर्थात हड़प्पा सभ्यता के निवासी कैसा जीवन जीते थे? तो सही जवाब है दोस्तों बी, शहरी। अगला सवाल है, सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? तो सही जवाब है दोस्तों ए, ईंट से। अगला सवाल है, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? यानी कि हड़प्पावासियों ने सबसे पहले कौन सा वस्तु उत्पादित किया था? तो सही जवाब है दोस्तों सी, कपास, कॉटन। अगला सवाल है, निम्न विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? तो सही जवाब है दोस्तों डी, दयाराम साहनी ने। दयाराम साहनी जी ने 1921 में हड़प्पा सभ्यता की खोज की थी। अगला सवाल है, सिंधु सभ्यता का पत्तन नगर यानी कि बंदरगाह कौन सा था? तो सही जवाब है दोस्तों बी, लोथल। लोथल गुजरात में है दोस्तों, इसे भी याद रखिएगा। अगला सवाल है, पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया कि सिंधु घाटी के लोग माप और तौल से परिचित थे। यह खोज कहाँ पर हुई थी? तो सही जवाब है दोस्तों डी, लोथल में। अगला सवाल है, हड़प्पा कालीन समाज किन वर्गों में विभक्त था यानी कि बटा हुआ था? तो सही जवाब है दोस्तों बी, विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक में हड़प्पा कालीन समाज बटा हुआ था। अगला सवाल है, सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? तो सही जवाब है दोस्तों ए, हड़प्पा सभ्यता। सिंधु सभ्यता को हम हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। इसकी वजह है दोस्तों कि खुदाई में जो सर्वप्रथम नगर प्राप्त हुआ था उसका नाम हड़प्पा रखा गया था। यही वजह है कि इस सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। अगला सवाल है, निम्न में से कौन सा या से लक्षण सिंधु सभ्यता के लोगों का सही चित्रण करता है या करते हैं? एक, उनके विशाल महल और मंदिर होते थे। दो, वे देवियों और देवताओं दोनों की पूजा करते थे। तीन, वे युद्ध में घोड़ों द्वारा खींचे जाने वाले रथों का प्रयोग करते थे। तो सही जवाब है दोस्तों ए, केवल दो, वे देवियों और देवताओं दोनों की पूजा करते थे। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई थी? तो सही जवाब है दोस्तों डी, 1921 ईस्वी में राखल दास बनर्जी जी ने इस सभ्यता की खोज की थी। अगला सवाल है, हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति यानी कि कथन सही है? तो सही जवाब है दोस्तों सी, उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया था। अगला सवाल है, हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति डैश थी। तो सही जवाब है दोस्तों ए, उचित समतावादी, यानी कि ये सामाजिक पद्धति इक्वलिटी यानी कि समानता पर आधारित थी दोस्तों। दोस्तों तो इसी तरह के महत्वपूर्ण वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।